दोस्तों आज 7:30 को मेरा लाइव है, जिसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। जाके फटाफट उस लाइव को लाइक कर दो दोस्तों, और उसके नीचे अभी कमेंट कर दो। अगर उस लाइव को 500 लाइक हो गए तो वो लाइव आज होगा, अदरवाइज वो लाइव मैं कल लेने वाला हूँ। अगर आज आप 500 लाइक करवा दे रहे हो, इसलिए बोल रहा हूँ अलग अलग जगह शेयर करो, क्योंकि सभी को पता है कि एग्जाम के पहले जो मेरे लाइव चलते हैं उसका इंपॉर्टेंस क्या है। चलते हैं दोस्तों, फटाफट चीज़ों को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चाहते हो differential equation की तरह सर जैसे आपने प्रोबेबिलिटी बनाया वैसे ही सर differential equation, ये मैं जो वन शॉट बना रहा हूँ दोस्तों, अगर आप देखोगे तो वन शॉट यहाँ पे बनाना बहुत डिफिकल्ट है। फिर अगर फिर भी आप देखोगे तो जिसने अगर कुछ भी नहीं किया होगा उसका पूरा का पूरा टॉपिक एक फ्लो में कवर हो जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों, वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। अगर आप ऐसा ही सेम वन शॉट अगर कोई और टॉपिक पे चाहते हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट करना। यूनिटी दिखाओगे तो दो दिन में मैं बहुत कुछ आपके लिए कर दूंगा, ऑलरेडी इतने दिनों से करते आया हूँ। और पूरा का पूरा अप्लाइड मैथमेटिक्स का प्लेलिस्ट भी मैं दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप जाके देख सकते हो। चलते हैं दोस्तों, देखो फर्स्ट पार्ट है आपका ऑर्डर एंड डिग्री। ऑर्डर और डिग्री से रिलेटेड मैं आपको हमेशा बताता हूँ। जैसे अगर समझो ये d y by d x है, और दोस्तों यहाँ पे डी स्क्वायर वाई और डी एक्स स्क्वायर है, और यहाँ पे दोस्तों डी क्यूब वाई और डी एक्स क्यूब है। अगर बारी आती है कि सर ये तीनों में से स्ट्रांग कौन है, तो समझ में आता है कि सर ये है, क्योंकि यहाँ पे ट्रिपल डेरिवेटिव है। अब दोस्तों सपोज मैं ऐसे लिख रहा हूँ रेज टू फाइव, यहाँ पे रेज टू सिक्स और यहाँ पे दोस्तों रेज टू टू। अब मुझे अगर बोलो कि तीनों में से स्ट्रांग कौन है, फिर भी मैं बोलूँगा दोस्तों ये। हमेशा याद रखना जो अंदर से मजबूत है दोस्तों वो बाहर से मजबूत हो गई। अगर अंदर से मजबूती है तो बाहर के मजबूती को नहीं देखा जाता। तो हमेशा याद रखना, कभी भी अगर आप ऑर्डर एंड डिग्री सॉल्व करने जा रहे हो तो पहले आप चेक करो यार अंदर से मजबूत है कि नहीं। अगर वो अंदर से मजबूत है तो वही उसका ऑर्डर है, और जब हम ऑर्डर जिसको फाइंड आउट करेंगे उसी के पावर को हम कंसिडर करेंगे उसका डिग्री। साथ में दोस्तों एक चीज़ बताना भूल गया, आज जो हमने कल का जो ऑफर दिया था कि 100 स्टूडेंट के लिए हमने रिकॉर्डेड लेक्चर्स को दोस्तों 499 किया था, और लाइव प्लस डिटेल लेक्चर्स सबसे बेस्ट तो दोस्तों ये बहुत सारे बच्चों ने ये लिया डिटेल लेक्चर्स। मैं बोल रहा हूँ कि जितना अगर इस सब्जेक्ट में कुछ ऊपर नीचे हो गया तो फॉर्म का पैसा भी दोस्तों इसके आसपास आपको भरना पड़ जाएगा। इससे अच्छा सबसे बेस्ट ये है जिसके अंदर मैंने नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के लेस देन वाले टाइप्स सब कल क्रैश कोर्स में कवर करा है। तो यहाँ पे आपको डिटेल लेक्चर्स एंड लाइव आराम से पूरा का पूरा आज के दिन बैठ के आराम से नोट्स, बहुत सारे सम्स देखो, बहुत सारे नोट्स से देखोगे तो जल्दी जल्दी चीज़ें कवर हो जाएगी। और बाकी फिर यूट्यूब के वन शॉट देख लो सब, मतलब बोल रहा हूँ कि लास्ट टाइम पे भी आप बहुत अच्छा कर सकते हो। नीचे के दो लेसन अच्छे से कवर करो, बट अगर आपसे नहीं हो पा रहा है तो आप ये जो हमारा क्रैश कोर्स था उसको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी आप ले सकते हो। बट इसके अंदर कैसा है, यहाँ पे कुछ आपको एक्सेस नहीं मिल, बस यहाँ पे आपको क्रैश कोर्स मिलेगा।
बाकी कुछ नहीं है यहाँ पे। पर यहाँ पे आपको डिटेल लेक्चर्स भी मिल जाएंगे, लाइव लेक्चर्स का भी यहाँ पे, लाइव वाला तो ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है, पर यहाँ पे जितने भी हमने लाइव लेक्चर्स क्रैश कोर्स के लिए थे सब आपको यहाँ पे रिकॉर्डेड फॉर्म में मिल जाएगा। तो मैं चाहता हूँ कि अगर किसी को जुड़ना रहेगा तो भाई आज जुड़ जाओ, लास्ट मौका है, जिससे बहुत सारी चीज़ें आप आज दिन भर में भी रिवाइज कर सकते हो, अभी भी टाइम आपके पास है। अब दोस्तों देखो ये सम है मेरे पास, d y by d x cube minus d square y upon d x square minus two which is equal to zero. अगर दोस्तों इस सम को अगर आप ध्यान से देखोगे तो वही बात करोगे मजबूत कौन है दोस्तों। अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे देखोगे d y by d x है, बाहर का मत देखो, अंदर देखो। यहाँ पे देखोगे डबल डेरिवेटिव, यहाँ पे सिंगल डेरिवेटिव। आप बोलोगे सर ये मजबूत है, यस ये अगर मजबूत है तो इसके रेस टू में कुछ नहीं है तो दोस्तों वन है। तो जो मजबूती है दोस्तों उसको हम ऑर्डर बोलते हैं, मतलब इसका ऑर्डर टू है। और दोस्तों इसके रेस टू में कितना है दोस्तों, वन है, मतलब इसका डिग्री वन है। तो इस तरह से आपको ऑर्डर एंड डिग्री क्या करना है दोस्तों, फाइंड आउट करना है, जो आपको बहुत ही सिंपल तरीके से क्या कर सकता है, करा सकता है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे एक प्रॉब्लम होने वाला है। यहाँ पे देखो मैं सम लिख रहा हूँ, d square y d x square minus d y by d x और minus x y square which is equal to zero. फटाफट फटाफट जल्दी जल्दी कमेंट करते जाओ, इसका आंसर क्या आएगा। चलो फास्ट बोलो, इसका आंसर क्या आ सकता है। यार इसका आंसर निकालना है सर, मजबूत कौन है सर, ये मजबूत है। हाँ बट एक चीज ध्यान रखना, अगर ये मजबूत है तो इसके ऊपर रूट नहीं होना चाहिए, और आपको पहले से ही पता होना चाहिए कि इस रूट को हम वन बाय टू लिखते हैं दोस्तों रेस टू में। अगर सपोज यहाँ पे क्यूब रूट है तो आप उन रेस टू में क्या लिखेंगे दोस्तों, वन बाय थ्री। तो हमेशा याद रखना कि यहाँ पे ये रूट नहीं चाहिए, और अगर ये रूट नहीं चाहिए तो अपने को स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना होता है। अब स्क्वायर से अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो पूरे टर्म को स्क्वायर चले जाएगा, मतलब होल स्क्वायर पूरा आ जाएगा। और फिर इसका expansion a minus b minus c, मतलब a plus b plus c से करना होगा, बहुत डेंजर हो जाएगा। तो इससे अच्छा क्या करो भाई, जिनकी जरूरत नहीं उनको वहाँ फेंक दो ना। देखो d y by d x जरूरत नहीं है, ये वहाँ पे गए प्लस हो गए, और ये वाला पार्ट दोस्तों देखो यहाँ पे, और यहाँ पे डी एक्स स्क्वायर। अगर आप साथ में चीज़ों को बताते जा रहे हो तो बहुत अच्छे तरीके से आपकी चीज़ें कवर हो जाएगी। अब यहाँ पे दोस्तों क्या है, रूट है। अब दोस्तों आप क्या करोगे, इस रूट को हटाना है तो हम क्या करेंगे, taking square on both side. अगर ये क्यूब रूट होता तो क्यूब लेते, taking square on both sides. क्या बात है, सभी के आंसर्स भी आ रहे हैं कमेंट सेक्शन में। अब यहाँ पे अगर मैं दोनों को स्क्वायर करूँ, taking square on both side, तो ये रूट गायब हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे direct d square y upon d x square आएगा, और यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, d y by d x यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एक्स वाई स्क्वायर, इसका स्क्वायर। तो फाइनली दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे इसका होल स्क्वायर आया और यहाँ पे ये इस फॉर्मेट में यहाँ पे आपको दिखाई दिया। तो अगर मैं ओवरऑल एनालिसिस करूँ, अब बोलोगे सर इसको एक्सपांड करूँ क्या, क्या करोगे एक्सपांड करके? अपना जो मेन बॉडीगार्ड है दोस्तों अंदर से मजबूती यहाँ पे, आपको इस डिपार्टमेंट से मतलब, इससे मतलब नहीं। हाँ अगर इससे मतलब होता तो अपने को क्या करना पड़ता दोस्तों, एक्सपांड करना पड़ता, अदरवाइज यहाँ पे नहीं। तो डायरेक्ट यहाँ पे बहुत अच्छे सभी लोग आंसर्स दे रहे हैं। डायरेक्ट यहाँ पे ऑर्डर टू आएगा एंड दोस्तों डिग्री क्या आएगा दोस्तों वन। देखो ना ऑर्डर मजबूती अंदर से टू है और ऊपर कुछ नहीं है तो वन है। अब दोस्तों ये होने के बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखो ये क्वेश्चन बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ये क्यूब रूट है d square y d x square, और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ये d y by d x है। दोनों ही सम को अगर आप बहुत अच्छे तरीके से अगर देखने की कोशिश करोगे तो मैंने हमेशा बोला कि मजबूती यहाँ पे, पर रेस टू में क्यूब रूट नहीं चाहिए। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोस्तों इसी को मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया वन बाय थ्री, और इसी को दोस्तों मैं इस तरह से लिख सकता हूँ वन बाय टू। देखो बहुत सिंपल से, आप इसके बाद मेरे इस लेक्चर के बाद बोलोगे सर कॉन्फिडेंस का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ गया। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे दोस्तों, यहाँ पे इसके नीचे थ्री है, इसके नीचे टू है। मैं यहाँ पे बच्चों की तरह आपको सिखा रहा हूँ कि भाई एलसीएम कैसे निकालते हैं। तो दोनों का अगर आप एलसीएम अगर जिनको नहीं निकालने आता भाई थ्री का टेबल लिखो, पहले टू का टेबल लिखो, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स। क्या थ्री के टेबल में सिक्स आता है? थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स। तो दोनों के टेबल में पहला कॉमन नंबर जो आता है वो हम यहाँ पे एलसीएम कंसिडर कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमें क्या करना है, दोनों के पावर को सिक्स से मल्टीप्लाई करना है, multiply both the power by six. तो यहाँ पे अगर मैं ध्यान से देखूँ तो d y by d x square और यहाँ पे वन बाय थ्री है, इसको सिक्स से मल्टीप्लाई किया, d y by d x ये वन बाय टू है, इसको सिक्स से मल्टीप्लाई किया। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा टू, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों थ्री। और फाइनली अगर मैं लिखूँ तो d square y upon d x square raise to में यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टू, और d y by d x के रेस टू में यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों थ्री। अगर मैं दोनों को बहुत अच्छे से एनालाइज करूँ तो एक चीज़ मुझे समझ में आ रहा है दोस्तों कि अब ऊपर फ्रैक्शन में कोई भी पार्ट नहीं, अब मैं इनका ऑर्डर डिग्री निकाल सकता हूँ। तो मजबूती दोस्तों यहाँ पे मतलब ऑर्डर कितना है दोस्तों टू, और मजबूती जिसकी रहती है उसी का हम डिग्री कंसिडर करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे डिग्री कितना आएगा टू। तो ये चीज़ भी आपको समझ में आ गया। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोग बहुत अच्छे से ध्यान दे रहे हो। प्लीज़ ये लेक्चर्स को बाकी अपने दोस्तों तक भी शेयर करो यार, जिससे मेरे अंदर मोटिवेशन रहेगा और भी मैं आपके लिए काम करूँगा। और ऑलरेडी मैंने टेंथ क्लास में भी आपको बहुत हेल्प किया है, आपको पता होगा। कितने लोगों को पता है, चलो कमेंट लिखो, क्या बात है, देखो सब लोग कमेंट भर रहे हैं, थैंक यू।
Find the order and degree of the differential equation. तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, देखो y है इक्वल टू, यहाँ पे क्या है दोस्तों one plus d y by d x का स्क्वायर और रेस टू क्या है दोस्तों थ्री बाई टू। यहाँ पे क्या है दोस्तों d square y d x square. अगर आप ध्यान से अच्छे से देखने की कोशिश करोगे तो कभी भी ये वाला टर्म दोस्तों नीचे नहीं होना चाहिए। तो पहले इसको मैं यहाँ पे ले रहा हूँ y d square y upon d x square, और यहाँ पे है दोस्तों one plus d y by d x और यहाँ पे स्क्वायर है और रेस टू थ्री बाई टू। मैंने हमेशा बोला है दोस्तों कि यहाँ पे पावर फ्रैक्शन फॉर्म में नहीं होना चाहिए। अगर सपोज ये थ्री बाई टू है, मुझे इस नीचे वाले टू को गायब करना है, तो मैं किससे मल्टीप्लाई करूंगा इक्वेशन को, टू से। टू से मतलब taking square on both side. अगर मैं दोनों साइड स्क्वायर लेता हूँ, squaring on both side, squaring on both sides, तो भाई क्या आ सकता है जल्दी से बताओ। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे, और बस मुझे रिटर्न में गिफ्ट ये दे दो भाई, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट चैनल है। जब से आप यहाँ पे आए हो तब से आपको पता है कि इस चैनल का क्या वैल्यू है। देखो यहाँ पे वाई स्क्वायर आएगा, स्क्वायरिंग कर रहा हूँ, ये वाला भी पूरा पार्ट स्क्वायरिंग में चले जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों डी स्क्वायर वाई और डी एक्स स्क्वायर, और इसका भी स्क्वायरिंग हो गया। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो देखो ये वन प्लस, ये अंदर स्क्वायरिंग मत करना इसका, यहाँ पे दोस्तों थ्री बाय टू था, इसका भी स्क्वायरिंग कर दिया, मतलब ये टू से मल्टीप्लाई हो गया। तो देखो यहाँ पे भी चाहिए तो आप ऐसे भी लिख सकते हो, पहले ये दोनों को एक साथ स्क्वायरिंग आप कर सकते हो। देखो यहाँ पे, यहाँ पे भी स्क्वायरिंग किया, यहाँ पे भी किया। अब आप सभी को स्क्वायरिंग यहाँ पे, ये देखो इसको मैं यहाँ पे y को स्क्वायर दे दे रहा हूँ, यहाँ पे d square y d x square दे दे रहा हूँ, और यहाँ पे दोस्तों अगर आप ध्यान दोगे तो one plus d y by d x का स्क्वायर, और ये देखो ये टू टू कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे फाइनली थ्री। अब यहाँ पे अगर बात करोगे ऑर्डर का, और यहाँ पे नेक्स्ट बात करोगे दोस्तों डिग्री का, तो ऑर्डर की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो ऑर्डर मेरा यहाँ पे क्या आ सकता है दोस्तों। देखो सबसे पहली बात मजबूती यहाँ पे, तो उस साइड तो देखने की जरूरत नहीं, अगर उस साइड नहीं तो उसको एक्सपांड करना पड़ता। ये चीज़ समझो कि मैं क्यों नहीं एक्सपांड कर रहा हूँ। मजबूती यहाँ पे है दोस्तों, डबल डेरिवेटिव है, तो ऑर्डर अंदर का रेस टू में कितना है दोस्तों, डिग्री टू। बहुत ही शानदार तरीके से अगर आप देखोगे स्टार्टिंग के आठ से नौ मिनट में हमने ये पूरा का पूरा टॉपिक बहुत अच्छे तरीके से कवर कर दिया। अब इसके ऊपर अगर कोई भी सम्स आएगा तो आपको आसानी से मिल सकता है। हाँ, साथ में इसके जो नोट्स हैं दोस्तों वो आपको फ्री कंटेंट में आपको दिखाई देंगे। कहाँ पे दोस्तों, एप्लीकेशन पे, Pradeep Giri Academy के, तो आप जाके वहाँ से ले सकते हो। फॉर्म अ differential equation. अब देखो नेक्स्ट टॉपिक है दोस्तों, differential equation को कैसे फॉर्म करें।
अब देखो यहाँ पे डायरेक्ट आपको लिख के आएगा एग्जाम में फॉर्म अ differential equation, तो आपको तुरंत समझेगा कि यार differential equation अपने को फॉर्म करना। देख लो एग्जाम में कितने बार पूछा गया है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक फंडा आपको बता दे रहा हूँ कि इस टाइप का अगर कोई भी सम आता है तो आपको कभी तकलीफ नहीं होना चाहिए। यहाँ पे देखा करो नंबर ऑफ कांस्टेंट, जितने कांस्टेंट होंगे उतने बार डेरिवेटिव लिया करो। यहाँ पे कांस्टेंट कितने दिख रहे हैं, वन, मतलब डेरिवेटिव वन टाइम लिया करो। तो यहाँ पे अगर देखो मैं इसको देखो इसको इक्वेशन नंबर वन दे दे रहा हूँ, और हमेशा दोस्तों यहाँ से आप कांस्टेंट का वैल्यू पहले निकाल लिया करो। अगर मैं समझो यहाँ से ए का वैल्यू निकाल रहा हूँ तो ए इक्वल टू क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे वाई आएगा और एक्स स्क्वायर यहाँ नीचे आ जाएगा। तो ये पहले से निकाल के रखना क्योंकि इसकी आगे जरूरत पड़ती है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इस इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ। देखो यहाँ पे डेरिवेटिव फॉर्मुलेस आने चाहिए, और डेरिवेटिव बहुत हाई प्रोफाइल फॉर्मुले नहीं आने चाहिए, बेसिक डेरिवेटिव के फॉर्मुलेस आपको आने चाहिए। जैसे मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, फर्स्ट डेरिवेटिव है तो d y by d x, a constant है तो ऐसे ही आएगा, और एक्स स्क्वायर का दोस्तों देखो एक्स स्क्वायर का याद कर लो, जो डेरिवेटिव्स आपको याद नहीं है अब भी याद कर लो मेरे साथ। और ऑलरेडी इसी चैनल के ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है derivative and integration formulas, how to learn, how to learn derivatives and integration formula, Pradeep Giri academy search करना लेक्चर के बाद, और मज़ेदार तरीके से उसे भी देख लेना, तो जिससे पूरा आपका फॉर्मूला तैयार हो जाएगा। और जो एप्लीकेशन में है तो उनको मैंने एक बेसिक लेक्चर दिया है, तो उनको फॉर्मूला देखने की जरूरत नहीं, नोट्स मिलेगा और वहाँ वीडियो भी है, वो अगर देख लेते तो उनका काम हो जाता है बेसिक लेक्चर। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर किसी को लेना होगा तो वो रिकॉर्डेड फॉर्म में, कम से कम रिकॉर्डेड फॉर्म वाला या तो वो एट डबल नाइन वाला ले लोगे तो उसमें आपका बहुत सारा टेंशन खत्म हो जाएगा, बस आपको फिर पढ़ना है, बाकी आपको फिर कोई टेंशन नहीं रहेगा। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे हमने एक कांस्टेंट है तो वन टाइम हमने डेरिवेटिव लिया, तो हम क्या करेंगे, अब इससे ज़्यादा हम डेरिवेटिव नहीं ले सकते, और इस कांस्टेंट को एलिमिनेट करेंगे। इस कांस्टेंट को एलिमिनेट करने के लिए ये वाला वैल्यू यहाँ पुट करेंगे ए का, तो ए का वैल्यू क्या है दोस्तों, वाई अपॉन एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे क्या है दोस्तों टू एक्स है, ये और ये कैंसिल हो गया, तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे क्या है टू वाई अपॉन एक्स। आप इतना भी आंसर को रख सकते हो, अगर आपको आंसर को चेक चेंज करना है तो आप ऐसे भी रख सकते हो दोस्तों, d y by d x which is equal to two y upon x है। अब देखो एक्स मैं यहाँ पे ले ले रहा हूँ d y by d x और यहाँ पे टू वाई, तो आप ऐसे भी लिख सकते हो x d y by d x minus two y which is equal to zero, and ये हमने फॉर्म कर दिया। देखो याद रखना, ये एक फंडा याद रखना, अगर इस टाइप में अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो एक फंडा आपके दिमाग में याद होना चाहिए, जिससे आप बहुत अच्छे से अपनी चीज़ों को क्या कर सकते हो दोस्तों, कवर। अब देखो भाई ये वाला क्वेश्चन अगर आप ध्यान से देखोगे, form a differential equation y equal to y equal to a cos log x plus b sin log x।
अब अगर आप ध्यान से अच्छे से अगर आप इसे देखते हो तो यहाँ पे इस सम को अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे नंबर ऑफ कांस्टेंट कितने हैं दोस्तों, टू है, ए और बी मतलब दो है, मतलब दो बार डेरिवेटिव लेना है। अब देखो बहुत सिंपल सा, जिनको बेसिक डेरिवेटिव आता है वो आराम से सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे भी कांस्टेंट का वैल्यू स्टार्टिंग में मत निकालना है, differentiate with respect to x, इसको हमेशा इक्वेशन नंबर फर्स्ट ले लिया करो। अब यहाँ पे देखो मैं फर्स्ट डेरिवेटिव ले रहा हूँ, d y by d x, a constant है ऐसी रखूंगा। कॉस का डेरिवेटिव क्या होता है दोस्तों, sine log of x, please ध्यान देना, कॉस का डेरिवेटिव साइन होता है पर माइनस फॉर्म में होता है, ये याद रखना, कॉस का डेरिवेटिव बोल रहा हूँ, और साइन एक्स होगा पर यहाँ पे क्या है लॉग एक्स आया, मतलब ये बैड फंक्शन है दोस्तों, इसलिए वन लॉग एक्स का फिर से हम डेरिवेटिव लेते हैं वन बाय एक्स। अब दोस्तों यहाँ पे देखो मैं लिख रहा हूँ बी, बहुत सिंपल सा, साइन का डेरिवेटिव क्या होता है कॉस, अभी याद कर लो अगर जिनको नहीं याद है। अब बताओ क्या आएगा मल्टीप्लाई में, चलो कमेंट बताओ फास्ट, ये बैड फंक्शन है तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वन बाय एक्स। अब हमेशा याद रखना एक चीज़ कि अगर नीचे कभी भी अगर कोई भी वैल्यूज आ रहा है डिनोमिनेटर में, उसको बाहर निकाल के इस साइड में मल्टीप्लाई कर देना। तो देखो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, नेक्स्ट स्टेप में d y by d x which is equal to, यहाँ से दोनों में से वन बाय एक्स में बाहर ले लूंगा तो ये क्या हो जाएगा ए साइन लॉग एक्स, और यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों b cos of log x. अब हमने यहाँ से वन बाय एक्स ले लिया। अब ये वन बाय एक्स लेने के लिए एक्स अब यहाँ पे मैं ले लूंगा और फिर इसके बाद आपको डबल डेरिवेटिव कभी भी अप्लाई करना चाहिए। तो यहाँ पे क्या है a sine of log x plus b cos of log x. अब दोस्तों आप क्या करोगे, इसको डिफ्रेंशिएट करोगे। अब आप क्या करोगे, यहाँ पे डेरिवेटिव लोगे। तो यहाँ पे देखो मैं लिख रहा हूँ again differentiate with respect to x. अब देखो दोस्तों यहाँ पे u into we rule है। कौन सा रूल है दोस्तों, u into we rule. ये भी मैंने आपको सिखाया था और u into we rule बहुत डिफिकल्ट नहीं है। अब यहाँ पे आपको समझना चाहिए क्यों यहाँ पे u into we rule है। ये x है और ये dy by D x है, तो यहाँ पे एक फंक्शन है, यहाँ पे भी एक फंक्शन है। हाँ, अगर इसमें से कोई एक कांस्टेंट रहता तो u into we rule नहीं लगता। और u into we rule बहुत सिंपल सा है यार। यहाँ पे देखो x है, पहले u लिखा, फिर हम क्या करेंगे पता है, ये दूसरे वाले का डेरिवेटिव लेंगे। अब देखो मैं अगर dy by D x का डेरिवेटिव लेता हूँ, हमेशा याद रखना dy by D x का अगर डेरिवेटिव लेता हूँ तो ये ऐसा हो जाएगा दोस्तों, डबल डेरिवेटिव हो जाएगा, ये याद रखना। तो देखो मैंने u लिखा, अब देखो u लिखा, अब इसका अगर मैं डेरिवेटिव लेता हूँ तो ये क्या हो जाएगा d square y upon d x square, u derivative of v। अब यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों प्लस, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों v, v का वैल्यू क्या है दोस्तों dy by D x, और देखो फिर से बता रहा हूँ u derivative of v plus v और डेरिवेटिव ऑफ ऑफ u लेंगे, u का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों x का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों वन। तो ये एक सिंपल सा फंडा आपको पता होना चाहिए। देखो पहला वाला सेम है, दूसरे वाले का डेरिवेटिव, दूसरा वाला सेम है, पहले वाले का derivative, equal to equal to दोस्तों अब देखो आप क्या करोगे, प्लीज ध्यान दो।
अब यहाँ पे इतना बेसिक स्टेप्स की तरह चीज़ें बता रहा हूँ कि आप आराम से इस टाइम पे भी चीज़ें समझ सकते हो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे माइनस ए है, साइन है, साइन का डेरिवेटिव क्या होगा दोस्तों, कॉस होगा, लॉग एक्स होगा, और आपको पता है लॉग एक्स का क्या आएगा, वन बाय एक्स। अब दोस्तों यहाँ पे बी है, कॉस का डेरिवेटिव क्या होगा दोस्तों, minus of sine log x, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, वन बाय एक्स। ये याद रखना माइनस ऑफ है। अब दोस्तों दो बार मैंने डेरिवेटिव्स ले लिया, अब उससे ज़्यादा नहीं ले सकता। तो देखो यहाँ पे एक्स है, ये d square y upon d x square है, ये d y by d x है, ये माइनस ए है। हाँ, ये दोनों में से आप फिर से एक्स बाहर निकाल सकते हो। दोनों में से देखो फिर से मैं वन बाय एक्स बाहर निकाल रहा हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, minus a cos log x. अब देखो ये प्लस माइनस ए भी माइनस हो जाएगा, बी साइन लॉग एक्स। अब देखो दोस्तों यहाँ पे, हाँ मैं यहाँ पे वन बाय एक्स बाहर निकालना है ना, मुझे वन बाय टू लिख दिया, वन बाय एक्स मैंने बाहर ले लिया। अब वन बाय एक्स लेने के बाद ये एक्स आप यहाँ पे भेज दो, यहाँ पे जैसे ही आप भेजोगे इस एक्स से मल्टीप्लाई होके ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये d square y upon d x square, इस एक्स से मल्टीप्लाई होके ये d y by d x हो जाएगा। तो ये याद रखना, ये एक्स यहाँ पे आएगा, दोनों से मल्टीप्लाई हो जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों जो टर्म बचा a cos log x b sine log x, बहुत ही सिंपल स्टेप में चीज़ों को बता रहा हूँ, प्लीज़ ध्यान से अच्छे से समझो। तो यहाँ पे क्या आएगा, x square d square y upon d x square, यहाँ पे एक्स है, क्या है दोस्तों, d y by d x. अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे ये दोनों में से माइनस साइन मैं बाहर ले सकता हूँ, तो अगर सपोज मैं माइनस बाहर ले रहा हूँ तो अंदर क्या बचेगा दोस्तों, ए, यहाँ पे क्या बचेगा दोस्तों, कॉस ऑफ लॉग एक्स, और यहाँ पे देखो ये साइन चेंज हो जाएगा, b of sine of log x. अब दोस्तों ये पूरा का पूरा पार्ट आपका जैसे ही कवर हुआ तो यहाँ पे आप लिख सकते हो x square d square y upon d x square x d y by d x which is equal to minus, ये पूरा का पूरा अगर आप पार्ट देखोगे तो दोस्तों अपना क्वेश्चन है, देखो ध्यान से, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों वाई, और आप यहाँ पे लिख सकते हो कि हमने कहाँ से लिखा, फ्रॉम फर्स्ट। नेक्स्ट स्टेप में आप वाई को यहाँ पे ले लो तो ये प्लस हो जाएगा, इक्वल टू जीरो आ जाएगा, मतलब यहाँ पे same plus y equal to zero. तो याद से दोस्तों आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना है और बहुत ही मज़ेदार तरीके से आप चीज़ों को सॉल्व करोगे। अब यहाँ पे मैं सम्स के बीच में डिफरेंस क्या है ये भी मैं आपको समझाते जा रहा हूँ। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे ये पार्ट, ये पार्ट अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा सर ये वाला क्वेश्चन कैसे सॉल्व करें। तो देखो दोस्तों ये वेरीफाई वाले क्वेश्चन है। वेरीफाई वाले क्वेश्चंस में कांस्टेंट मत देखा करो, पता चला यहाँ पे तो वैसे आया नहीं है, अगर समझो एक कांस्टेंट आया तो आप बोलोगे एक ही बार डेरिवेटिव लूंगा, नहीं, क्योंकि यहाँ पे वेरीफाई करने बोला है, मतलब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसका प्रूफ ऑलरेडी दिया हुआ है तो हमें इसको सॉल्व करके ये निकालना है।
तो इसको सॉल्व करते टाइम आपके पास एक बहुत सिंपल सा फंडा बता रहा हूँ। यहाँ पे देखो डबल डेरिवेटिव मतलब इसको दो बार डेरिवेटिव लेना है, सिंपल सा है। देखो यहाँ पे मैं सॉल्यूशन देख भी नहीं रहा हूँ, देखो यहाँ पे जो उन्होंने दिया वो लिखा, कितने डबल डेरिवेटिव ने, देखो फर्स्ट डेरिवेटिव अप्लाई कर रहा हूँ, देखो differentiate with respect to x, तो ये क्या हो जाएगा d y by d x. Normal derivative अब सबको आने लगा है, लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों वन बाय एक्स। हाँ हमेशा याद रखना जो एक्स यहाँ नीचे आता है मैं हमेशा यहाँ पे मल्टीप्लाई करता हूँ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा d y by d x और यहाँ पे वन है। अब इसको डिफ्रेंशिएट करो अगेन, तो अब हम क्या करेंगे again differentiate with respect to x. अब अगर मैं अगेन डिफ्रेंशिएट करने जा रहा हूँ दोस्तों तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, देखो u, वही देखो u into we rule है, अब तो आपको समझ में आना चाहिए, u लिखा, देन दोस्तों यहाँ पे v लिखा, पर ये v का डेरिवेटिव आएगा तो इसलिए यहाँ पे ऐसा आ जाएगा, प्लस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों v और u का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों वन, और ये कांस्टेंट है दोस्तों, वन कांस्टेंट है तो उसका डेरिवेटिव जीरो। तो देखो यहाँ पे u into we rule लगाया जो पीछे था। अब मैं और इससे अच्छे से लिखूँ तो x d y by d x square plus d y by d x which is equal to zero. देखो भाई बहुत ही सिंपल तरीके से ये पूरा का पूरा पार्ट आपका सॉल्व हो गया। अब ऐसा ही सेम मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ यहाँ पे सॉल्व करने के लिए। देखो ये ये सेम वेरीफाई का क्वेश्चन आप समझ जाओगे तुरंत। देखो मैं आपको हर टाइप आपके दिमाग में बिठा दे रहा हूँ, आपको ये वेरीफाई भी अब समझ में आने लगा। तो वेरीफाई का क्वेश्चन है, ऑलरेडी मैंने अपने वीडियोस में यूट्यूब पे भी शायद कराया है। तो ये सब या तो आपको खुद से ट्राई करना है, दो बार डेरिवेटिव लेना है और इसको सॉल्व करना, और जो रिकॉर्डेड लेंगे तो उसमें तो सब सॉल्व मिला ही रहेगा। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगी, तो फटाफट बहुत सारे सम्स देखो और बहुत सारे के सॉल्यूशन जल्दी जल्दी देख के फटाफट फटाफट वीडियो हटा सकते हो। यहाँ पे ऐड ये सब आता है, वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, और वहाँ पे आपको सम्स भी बहुत सारे मिल जाएंगे जिससे आपका प्रैक्टिस फटाफट हो जाएगा। नहीं तो अभी बहुत सारे सॉल्यूशंस बुक के आपको समझेंगे ही नहीं, तो वहाँ पे आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड सीधा सीधा सॉल्यूशन दिया रहेगा। अब दोस्तों देखो यहाँ तक की चीज़ें हो गई। अब टोटल आपको तीन चीज़ों पे काम करना है, एक है वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म, एक है एग्जैक्ट और एक है लीनियर। और तीनों सम्स आपको पहचानने में कोई डिफिकल्टीज नहीं होगी। यहाँ पे इस तरह से क्वेश्चंस दिया गया है। अब ये क्वेश्चन अगर इस तरह से दिया है, कभी भी अगर कोई भी क्वेश्चन आ रहा है, जैसे अगर समझो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ एक्स डी वाई और यहाँ पे वाई डी डी एक्स। अब दोस्तों ये जैसे ये डी वाई है, वाई वाला मैंने यहाँ पे भेज दिया, ये डी एक्स है, एक्स वाला यहाँ पे भेज दिया। तो अगर याद रखना, अगर डी वाई के साथ यहाँ पे देखो ये पूरे के पूरे अब वाई आ गए, यहाँ पे अगर आप देखोगे पूरे के पूरे एक्स आ गए। अगर वाई और एक्स को मैं अलग कर पा रहा हूँ पूरा का पूरा, तो यहाँ समझ जाना वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म अप्लाई होगा। प्लीज नीचे एक हार्ट तो चलना चाहिए, इतना सिंपल आपके लिए करके दे रहा हूँ। देखो आपको तुरंत समझ में आएगा कि सर यहाँ पे अप्लाई होगा कि नहीं। एक सम और दे रहा हूँ, देखो यहाँ पे एक सम दे रहा हूँ, x plus y d y, x plus y square d x.
अगर मैं ध्यान से देखूँ, अगर सपोज ये डी वाई है समझो, अब मैं y वाला टर्म अगर समझो मैं कैसे अलग करूँ, क्योंकि ये देखो प्लस फॉर्म में, अगर मल्टीप्लिकेशन में रहता तो ये अगर नीचे मैं लेता हूँ और यहाँ पे dx है, अगर सपोज ये नीचे लेता हूँ कहाँ अलग हो पाया, नहीं हो पाया। इसके अंदर अगर dy के साथ बस y रहना चाहिए था, x भी है, तो ये सब इस मेथड से नहीं सॉल्व होगा। तो समझ जाना ये सब एग्जैक्ट वाले मेथड से ट्राई करने की कोशिश करना। तो हमेशा एग्जाम में ध्यान रखना कि इस तरह से चीज़ें अगर आई तो आपको आइडेंटिफाई करने आना चाहिए। बहुत ही सिंपल स्टेप में आपकी चीज़ें मैं कवर करके दे रहा हूँ। अब देखो यहाँ पे सम है, अब यहाँ पे x है, यहाँ पे dy है, यहाँ पे minus y d x equal to zero, x d y minus y d x. हाँ, अब यहाँ पे क्या मैं इसको सेपरेट कर पा रहा हूँ? यस, y, यहाँ पे डी एक्स है, यहाँ पे x, यस कर पा रहा हूँ। आज बहुत सारे लोगों को समझा होगा अरे ये इतना सिंपल था। अब क्या करना है दोस्तों, बस स्टेप पता होना चाहिए आपको वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म का। अगर ये दोनों सेपरेट हो गए तो दोनों को इंटीग्रेशन लेके और साथ में एक कांस्टेंट लेना है। देखो मैं दोनों को इंटीग्रेशन ले रहा हूँ, d y by y integrate कर रहा हूँ डी एक्स बाय एक्स, और साथ में दोस्तों एक कांस्टेंट आप सी डैश या सी ले सकते हो। तो यहाँ पे याद रखना वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म, जिसको हम वी एस एफ बोलते हैं। अब आपको वन अपॉन वाई, जैसे वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन सभी को याद है, वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन तो याद ही होना चाहिए, लॉग एक्स है, तो वैसे ही वन अपॉन वाई का क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे लॉग वाई, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों लॉग एक्स, और ये सी डैश को हमेशा याद रखना, अगर ये दोनों लॉग है तो इसको भी लॉग फॉर्म में लिखना, तो सी डैश को मैं लॉग सी लिख रहा हूँ। तो यहाँ पे आप ऐसे लिख सकते हो कि c dash which is equal to log c. अब दोस्तों आप क्या कर सकते हो, देखो ये लॉग वाई है, लॉग एक्स यहाँ पे ले लो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों लॉग सी। अब आपको पता है लॉग का रूल, लॉग अगर कभी भी माइनस में है तो हम वन टाइम लिखते हैं, और ये जो y है इसके नीचे दोस्तों x है वो डिवाइड में लिखेंगे। तो ये रूल आपको पता होना चाहिए बेसिक मैथमेटिक्स का। और आप में से अगर किसी को बेसिक मैथमेटिक्स में भी प्रॉब्लम है तो उसका भी मेरा क्रैश कोर्स का वीडियो ऑलरेडी पड़ा हुआ है एप्लीकेशन पे, आप जाके ले सकते हो और बहुत ही शानदार तरीके से आप अपनी चीज़ों को कवर कर सकते हो। देखो ये लॉग लॉग कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे फाइनली क्या आएगा दोस्तों y upon x which is equal to c, then y equal to यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों x बाय सी। तो यहाँ पे आपने अपना सॉल्यूशन रेडी कर दिया, कुछ टेंशन ही नहीं है, बस अच्छे से सम्स का प्रैक्टिस कर लो, आपकी चीज़ें बहुत आसान हो जाएगी। अब देखो दोस्तों इसी टाइप का एक और क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ, आपको तुरंत पता चल जाएगा कि भाई ये इस टाइप का सम है कि नहीं है। और देखो यहाँ पे एग्जाम में ये ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं या तो ऐसे, चलो मैं ऐसे क्वेश्चन लिख रहा हूँ, d y one plus y square d x equal to zero. अब पहला फंडा मैं क्या करता हूँ, d y और one plus y square d x. जो लोग अगर एप्लीकेशन में मेरे लेक्चर्स को देख रहे हैं तो इसमें मैंने ई रेस टू एक्स का डिटेल लेक्चर्स में जो क्वेश्चन सॉल्व कराया वो याद से करके जाना इस टाइप में, इसमें, इस वाले में। तो यहाँ पे अब देखो यहाँ पे डी वाई है, अब आप क्या करोगे नीचे वन प्लस वाई स्क्वायर, यहाँ पे क्या है दोस्तों डी एक्स है वन प्लस एक्स स्क्वायर। देखो मैंने ये वाला पार्ट यहाँ भेजा, अब देखो डी वाई के साथ वाई वाला पार्ट है, डी एक्स के साथ एक्स वाला पार्ट है, कोई तकलीफ नहीं है। जस्ट क्या करूंगा इंटीग्रेशन लूंगा दोनों side, variable separable form apply कर सकता हूँ। तो देखो यहाँ पे डी वाई है, यहाँ पे वाई स्क्वायर लिखते टाइम पहले लिख रहा हूँ प्लस वन, या तो चाहिए तो ऐसे भी मैं लिख सकता हूँ, चलो वन प्लस वाई स्क्वायर, और यहाँ पे d x one plus x square. हाँ हमेशा याद रखना, वैसे तो one upon x square plus a square का ही फॉर्मूला है, पर अगर जिनको नहीं पता है ये डायरेक्ट फॉर्मूला आपको याद रखना है। इसका जो इंटीग्रेशन होता है दोस्तों टैन इनवर्स एक्स होता है, ये आज से ही याद कर लो। अगर सपोज यहाँ पे y है तो यहाँ पे टैन इनवर्स वाई आएगा, बट ये भी y होना चाहिए। तो दोस्तों देखो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, हाँ यहाँ पे प्लस सी डैश आएगा ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों टैन इनवर्स यहाँ पे x आएगा प्लस ये सी डैश है। अब c को आप लॉग c मत लेना क्योंकि यहाँ पे लॉग का कोई टर्म नहीं है। यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों टैन इनवर्स, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों y। अब आप बहुत ही अच्छे तरीके से अगर चीज़ों को लिखने की कोशिश करोगे तो ये tan x को आप यहाँ पे ले लो, तो देखो tan inverse y minus tan inverse x equal c dash. अब दोस्तों ध्यान से ये जो दोनों जो पार्ट है यहाँ पे टेन का फॉर्मूला आ जाएगा दोस्तों, tan inverse a minus tan inverse b equal to यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों tan inverse a minus b one plus a b. दोस्तों ये हमने पढ़ा था बेसिक मैथमेटिक्स में, सभी चीज़ें यहाँ पे कवर होगी। मतलब यहाँ तक आपका आंसर आ गया, पर इसको और अगर सिंप्लीफाई करना चाहते हो तो फॉर्मूला लगा के कर सकते हो। अब यहाँ पे कोई बोलेगा कि मेरा मार्क्स जाएगा, हाफ मार्क्स जा सकता है, क्योंकि ये सिंप्लीफिकेशन आपको आना चाहिए क्योंकि आपने बेसिक मैथमेटिक्स पढ़ा है। तो यहाँ tan इनवर्स ए का वैल्यू दोस्तों ये है, बी का वैल्यू ये है, तो यहाँ पे ए माइनस बी और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों one plus a into b, मतलब यहाँ पे क्या आएगा वाई इंटू एक्स और इक्वल टू यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों सी डैश। अब देखो दोस्तों अगर ध्यान से अच्छे से देखने की कोशिश करोगे तो आप इसको यहाँ पे ले सकते हो। देखो ये y माइनस एक्स और ये वन प्लस वाई एक्स है, आप इसको टेन सी डैश ले सकते हो और नेक्स्ट स्टेप में आप इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई भी कर सकते हो या तो इतना भी रख सकते हो। अब दोस्तों ये पार्ट होने के बाद सबसे मस्त पार्ट आपको अब कवर कराने जा रहा हूँ। हाँ ये पार्ट, हाँ तो अब देखो ये पार्ट आपने कवर किया। हाँ यहाँ पे अब कुछ बेसिक चीज़ें मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जिससे आप आराम से एग्जैक्ट वाले पार्ट का मार्क्स स्कोर कर लो। जिसके अंदर जैसे अगर मैंने यहाँ पे यू लिखा और यहाँ पे दोस्तों टू एक्स स्क्वायर है, वाई है, यहाँ पे वाई स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर है। हाँ, ये चीज़ देखो, अभी तक आपने डेरिवेटिव पढ़ा है, पार्शियल डिफरेंशिएशन नहीं पढ़ा है, पर फिर भी आपके सिलेबस में एग्जैक्ट वाला पार्ट, ये इंजीनियरिंग का पार्ट है, पर बहुत सिंपल है। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे, इसको मैं पार्शियली डिफ्रेंशिएट कर रहा हूँ suppose with respect to x. देखो इसलिए पार्शियली डिफ्रेंशिएट करोगे तो इसको हम del u by del x बोलते हैं। यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, d u by d x होता है, पर यहाँ पे d u by d x नहीं लगता है, एग्जैक्ट में हमेशा del u by del x लगता है। तो del u by del x अगर सपोज मैं निकाल रहा हूँ तो कैसे निकालोगे दोस्तों, आपको एक सिंपल सा फंडा बता रहा हूँ। यहाँ पे एक्स है ना, इसमें से बस एक्स वाले को सॉल्व करो, बस एक्स वाले को सॉल्व करो। और कहीं पे कहीं पे दोस्तों अगर एक्स वाला ही बस सॉल्व होगा, पर अगर कहीं पे वाई आपको इसमें दिख गया, वाई अगर एक्स के साथ है तो कोई दिक्कत नहीं है, पर अगर वाई अकेला है तो जीरो होगा। अब देखो मैं सॉल्व कर रहा हूँ तो यहाँ पे बस मैं एक्स सॉल्व करूंगा, ये टू वाई ऐसे ही रखूंगा क्योंकि ये एक्स के साथ है तो ऐसे रखूंगा, कुछ करूंगा नहीं। अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर का क्या होगा दोस्तों, टू एक्स, यहाँ पे वाई स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, एक्स स्क्वायर का क्या आएगा दोस्तों, टू एक्स। यहाँ पे देखो दोस्तों वाई अकेला है तो यहाँ पे दोस्तों आंसर डायरेक्ट क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। फिर इसको सिंप्लीफाई कर लो। अगर सपोज यही सम सेम ऐसा है और आपको यहाँ पे बोल रहे हैं with respect to y solve करो, del u by del y solve करो। अब del u by del y अगर आप सॉल्व करते हो तो मैंने क्या बोला है, यहाँ पे वाई लिखा है ना, मतलब वाई को सॉल्व करना है, और कहीं पे अगर एक्स दिखा अकेला तो जीरो होगा। तो देखो मैं सॉल्व करूँ तो ये टू एक्स स्क्वायर तो ऐसे ही रहेगा, वाई का क्या आएगा दोस्तों वन, जैसे एक्स का वन आता है, एक्स स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, ये क्या आएगा दोस्तों टू वाई, और ये एक्स स्क्वायर है जीरो, अकेला है ना एक्स इसलिए जीरो। तो ये सबसे बेस्ट जो मैंने यहाँ पे तरीका आपको बताया। देखो अगर with respect to x solve कर रहे हो तो आपको क्या करना है, बस एक्स सॉल्व करना है। तो देखो मैंने एक्स सॉल्व किया, एक्स सॉल्व किया और वाई कहीं अकेला है तो जीरो है। With respect to y solve कर रहे हो तो बस वाई सॉल्व करना है, और जहां पे भी अगर आपका एक्स आया अकेला आया वो जीरो होगा, बाकी एक्स वैसे ही लिखना है बस। अगर आप ये चीज समझ गए तो यहाँ पे ये मेथड आपके लिए बहुत आसान होने वाला है। अब देखो ध्यान से पूरा मैं मेथड आपको समझा दे रहा हूँ। कभी भी एग्जैक्ट वाला सम अगर वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म से नहीं सॉल्व हो रहा है तो फिर आपको एग्जैक्ट से सॉल्व करना चाहिए। अब देखो क्वेश्चन आपका इस फॉर्म में रहेगा, m d x plus n d y which is equal to zero. मतलब डी एक्स के आगे जो भी टर्म होगा उसको हम एम लेंगे और डी वाई के आगे जो भी टर्म होगा उसको हम एन लेंगे। तो यहाँ पे हम फाइनली क्या निकालेंगे दोस्तों, एम, और यहाँ पे हम क्या करेंगे दोस्तों, एन। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको del m by del y लेंगे और यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, del n by del x लेंगे। मतलब इसको with respect to y solve करेंगे, इसको with respect to x solve करेंगे। अगर ये दोनों का आंसर सेम आ गया जैसे डेल एम बाय कैसे निकालते हैं del m by del y वो सब सिखा दिया हूँ, del n by del x है। मैंने बोला अगर आपने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है तो ये लेक्चर भी आपके लिए बहुत कुछ दे रहा होगा। अगर ये दोनों का आंसर सेम आया तो आप डायरेक्ट यहाँ पे बोल सकते हो therefore the equation is in exact form, हमारा इक्वेशन क्या है, एग्जैक्ट है। और उसके बाद जनरल सॉल्यूशन निकालना होता है। जनरल सॉल्यूशन निकालते टाइम दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको इंटीग्रेशन ऑफ एम लेना होगा डी एक्स, यहाँ पे integration of n d y लेना होगा और यहाँ पे सी, ये इसका जनरल सॉल्यूशन है। बट एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ पे ये फ्री फ्रॉम एक्स होना चाहिए, मतलब जब आप एन का वैल्यूज लिखोगे तो इसमें से कोई जो टर्म एक्स वाला रहेगा वो मत लिखना। जैसे अगर मैं फॉर एग्जांपल अगर आपको दिखाना चाहूँ, यहाँ पे समझो ऐसा है x square y, y x और यहाँ पे है वाई। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे, एक सेकंड मेरा एक अर्जेंट कॉल ऑफिस से आ रहा है, हाँ कर। अब दोस्तों यहाँ तक की चीज़ें हो गई, तो ये आपको पता होना चाहिए कि इसमें सब मैं कौन सा लिखूंगा, ये एक्स वाला है नहीं लिखूंगा, एक्स वाला नहीं, बस जो वाई अकेला रहेगा वो लिखना है। तो ये याद रखना फ्री फ्रॉम एक्स, और इसमें वाई को आप कांस्टेंट समझना। तो ये पूरा स्टेप्स अगर आपको याद है तो आप एक झटके में ये पूरा का पूरा सम क्या करोगे दोस्तों, सॉल्व कर लोगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा और आराम से आपका पूरा का पूरा यहाँ पे आंसर्स भी आएगा। सम कहाँ गया, हाँ ये वाला पार्ट ऊपर कर दे रहा हूँ। अब देखो यहाँ पे इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो क्या लिखा है, so that something and something equal to zero is in exact differential equation. तो दोस्तों देखो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ three x square minus y d x, यहाँ पे x d y equal to zero. और अगर मैं ध्यान से देखूँ तो डी एक्स के आगे, हाँ सबसे पहले अगर आप इसको वेरिएबल, कभी भी कोई भी क्वेश्चन आएगा ना तो वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म में करके देखो। तो यहाँ पे दोस्तों एक्स और वाई दोनों साथ में है तो नहीं हो पाएगा। तो जब एक्स और वाई दोनों साथ में है तो समझो नहीं हो रहा है, तो यहाँ पे आप समझ समझ जाना कि भाई ये किससे सॉल्व होने वाला है, एग्जैक्ट से सॉल्व होगा। अब यहाँ पे अगर आप देख रहे हो तो यहाँ पे अगर आप m की वैल्यू लोगे तो dx के साथ होगा m की वैल्यू, तो यहाँ पे क्या आएगा three x square minus y, और dy के साथ n होगा तो माइनस एक्स। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे दोस्तों, del m by del y लेंगे और यहाँ पे हम क्या करेंगे, del n by del x लेंगे, जो मैंने देखो पीछे आपको स्टेप्स में बताया है। अगर आप देखोगे del n by del y, del n by del x. अब यहाँ पे आपको ये भी पता है दोस्तों कि इसमें बस y को सॉल्व करना है और कहीं पे अगर x अकेला आ रहा है तो जीरो होगा। तो देखो यहाँ पे x अकेला है, थ्री के साथ है, तो ये मत बोलना थ्री के साथ है, y होता इसमें तो x बच जाता, पर अकेला है तो जीरो है, तो ये माइनस ऐसे ही रहेगा, y का क्या आएगा वन। अगर मैं ध्यान से देखूँ ये वाला पार्ट, तो यहाँ पे x का आंसर कितना आएगा दोस्तों वन। अब यहाँ पे क्योंकि ये देखो विथ रिस्पेक्ट टू x है, अगर आप दोनों को ध्यान से ऑब्जर्व करोगे del m by del y और del n by del x, तो दोनों का आंसर दोस्तों क्या है, सेम है। और अगर दोनों का आंसर सेम है तो ये क्या आएगा दोस्तों, एग्जैक्ट। और अगर ये एग्जैक्ट है, अगर ये एग्जैक्ट होगा दोस्तों, तो अब आपको क्या करना है, बस आपको यहाँ पे एग्जैक्ट ही प्रूफ करना था, हो गया आपका काम हो गया, बस ये दोनों सेम हो गया, एग्जैक्ट हो गया। अब दोस्तों देखो यहाँ पे इसके बाद आपको एक सम दिखाई दे रहा है, देखो ये, देखो यहाँ पे एक्स और वाई मिक्सअप है, एक्स और वाई मिक्सअप है, तो आप समझ सकते हो कि भाई ये कौन से टाइप का सम है। ये सबसे पहले वेरिएबल सेपरेबल से नहीं सॉल्व होगा तो एग्जैक्ट से सॉल्व होगा। देखो आप सम आइडेंटिफिकेशन आपके लिए कितना ईजी मैं कर दिया हूँ। अब देखो यहाँ पे अगर मैं m के वैल्यू की बात करूँ तो dx के आगे जो है three x square plus six x y square, ये m हो गया। N के वैल्यू की बात करूँ तो ये क्या आएगा, six x square y four y square, ये n हो गया। अब यहाँ पे देखो ये m है three x square plus six x y square, six x y और प्लस फोर वाई स्क्वायर। हाँ ये याद रखना कि यहाँ पे अगर गलती से dx रहा तो वो m हो जाएगा, कभी कभार उल मतलब फंसाने के लिए वो आगे पीछे दे देते हैं। अब यहाँ पे अगर मैं पार्शियली डिफ्रेंशिएट करूँ विथ रिस्पेक्ट टू y, तो यहाँ पे बस y वाला सॉल्व होगा। देखो x अकेला है जीरो होगा, और यहाँ पे ये सिक्स एक्स ऐसे ही रहेगा, और y का क्या आएगा, वाई स्क्वायर का टू वाई। तो फाइनली यहाँ पे अगर मैं del m by del y निकालूँ तो ट्वेल्व एक्स वाई आएगा। यहाँ पे अगर मैं del n by del x निकालूँ तो बस x वाला सॉल्व करूँगा तो सिक्स ऐसे ही रहेगा, y ऐसे ही रहेगा, एक्स स्क्वायर का क्या आएगा टू एक्स। ये देखो ये यहाँ पे कोई x नहीं है, तो यहाँ पे del n by del x which is equal to यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों ट्वेल्व एक्स वाई। दोनों को अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोनों के आंसर सेम है। अगर दोनों के आंसर सेम है तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि del m by del y which is equal to del n by del x, और यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि ये एग्जैक्ट है। अब दोस्तों देखो यहाँ पे इन्होंने मुझे एग्जैक्ट नहीं पूछा है, डायरेक्ट सॉल्व करने बोला था, तो मुझे सम देख के समझ में आया कि भाई ये इसी टाइप का सम है। अब मैं क्या करूँगा, इसका जनरल सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करूँगा। जनरल सॉल्यूशन निकालना बहुत सिंपल सा है, integration of m d x integration of n d y equal to क्या आएगा दोस्तों सी। अब यहाँ पे आप लोगे एम, एम का वैल्यू कितना है दोस्तों three x square plus six x y square, और यहाँ पे क्या है दोस्तों डी एक्स है। यहाँ पे आप एन लोगे, हाँ एन लेते टाइम एक्स वाला टर्म नहीं लेना है, मतलब इसमें एक्स ये नहीं लेंगे, बस ये लेंगे। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों फोर वाई स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों d y which is equal to c. अब यहाँ तक की चीज़ें अगर जैसे ही सॉल्व हो जाए, हेलो एक सेकंड, हाँ आया आया हाँ। तो दोस्तों यहाँ तक की चीज़ें हो गई आपकी। अब आपको क्या करना है, सॉल्व करना है इसको। सॉल्व करते टाइम देखो ये थ्री ऐसे ही रहेगा, x का स्क्वायर का अगर हम इंटीग्रेशन ले तो क्या आएगा, एक्स क्यूब बाय थ्री। याद रखना x रेस टू एन है तो x raise to n plus one upon n plus one आएगा। अब यहाँ पे क्या है देखो सिक्स है, ये वाई स्क्वायर मैंने बोला ये कांस्टेंट है, बस x को सॉल्व किया करो तो x का क्या आएगा एक्स स्क्वायर बाय टू, और यहाँ पे फोर ऐसे ही रहेगा, y का क्या आएगा वाई क्यूब बाय थ्री, क्योंकि ये देखो टू है उसमें वन प्लस हो जाएगा नीचे इक्वल टू सी। अब दोस्तों अगर आप ध्यान से देखो ये दोनों कैंसिल हो गया, ये थ्री सा, तो फाइनली यहाँ पे क्या होगा x cube three x square y square, और ये क्या आएगा four by three y cube which is equal to c. अगर आप चाहते हो तो पूरे इक्वेशन को आप थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, और थ्री से मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ पे थ्री सी आएगा, उसको आप सी लिख देना तो भी चलेगा, या यहाँ तक भी अगर आप सॉल्व कर रहे हो तो वो चलेगा। अब दोस्तों नेक्स्ट पार्ट आ रहा है आपका, जो नेक्स्ट पार्ट आएगा दोस्तों वो है आपका लीनियर इक्वेशन। लीनियर इक्वेशन में मैं बोल रहा हूँ कि देखो वैसे दो टाइप्स होते हैं, पर आप वन शॉट वीडियो देख रहे हो तो बस आप एक ही टाइप अभी देखो, और एग्जाम में इसी टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। देखो ये अगर इस फॉर्मेट में अगर कोई भी क्वेश्चन आया तो समझ जाना ये लीनियर का क्वेश्चन। देखो अगर वो एग्जैक्ट से नहीं सॉल्व हो रहा है, इक्वल नहीं आ रहा है या कुछ दिक्कत हो रहा है तो लीनियर पे आ जाना। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो या ये वाले सम में जो y के आगे वाला, ये देखो यहाँ पे y है तो यहाँ पे भी y है, ये चीज़ हमेशा अगर सम में दिखाई दिया तो समझ जाना भाई इसी तरह से सम सॉल्व करेंगे। अब y के आगे जो पार्ट है दोस्तों उसको हम p लेंगे और ये वाले पार्ट को हम q लेंगे। अब p वाला जो पार्ट है दोस्तों वो हमेशा p और q वाला पार्ट हमेशा याद रखना x या तो कांस्टेंट होगा, ये हमेशा अगर है जैसे p और q वाला पार्ट अगर x है या तो कांस्टेंट, तो समझ जाना ये इसी टाइप से सॉल्व होगा। देन यहाँ पे आपको क्या करना है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स निकालना है। इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स क्या होगा, पी डी एक्स, याद रखना। अब यहाँ पे देखो नीचे डी एक्स है इसलिए डी एक्स आएगा। और दोस्तों इसके बाद आप क्या निकालोगे, जनरल सॉल्यूशन, बहुत सिंपल सा, यहाँ पे y है तो y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स और यहाँ पे q multiply by integrating factors, यहाँ पे dx प्लस सी, यहाँ dx इसलिए। ये एक फॉर्मेट है जो आपको हर एक सम में क्या करना है, फॉलो करना है। अब देखो मैं यहाँ पे एक सम ले रहा हूँ और उस सम से अकॉर्डिंग मैं अगर चीज़ों को सॉल्व करने की कोशिश करूँ, देखो पहला सम है, यहाँ पे अगर मैं ध्यान से देखूँ तो यहाँ पे dy by d x y tan x है और equal to cos square x है। अब देखो सम देख के मुझे तुरंत आइडिया आ गया कि यार हाँ ये dy by D x है, ये देखो y है, इसमें y का एक टर्म है, तो मतलब ये उस तरह से मैं लिख सकता हूँ। तो देखो मैं इसको लिख कैसे रहा हूँ, ये देखो यहाँ पे मैं क्या लिख रहा हूँ टेन एक्स और यहाँ पे क्या है y और ये क्या है कॉस स्क्वायर एक्स। और अगर मैं इसको कंपेयरिंग करूं, comparing above equation with dy by dx py which is equal to q, अगर मैं इससे कंपेयर करूं तो आप क्या कर सकते हो दोस्तों, p का जो वैल्यू है y के आगे दोस्तों p है, देखो y है इसके आगे ये वाला वैल्यू p है, तो यहाँ पे आपने tan x लिखा, आपने कभी सॉल्व करने की कोशिश नहीं की इसलिए आपको हार्ड जा रहा था। यहाँ पे क्या हो गया दोस्तों, cos square x। अब यहाँ पे आपका देखो दोनों x के टर्म में, हाँ तो मतलब ये इस टाइप से सॉल्व हो सकता है। इस टाइप से सॉल्व करने के लिए फिर मैं क्या करूंगा, इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स निकालूंगा। इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स क्या है, e raise to p d x, e raise to p, p का वैल्यू कितना है दोस्तों, tan x है और डी एक्स। हाँ, अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा बेसिक नॉलेज होना चाहिए, tan का इंटीग्रेशन याद होना चाहिए। tan का इंटीग्रेशन क्या होगा दोस्तों, लॉग ऑफ सेक एक्स होता है, ये आपको पता होना चाहिए। और कभी भी अगर e है और यहाँ पे दोस्तों e, या तो आप ऐसे याद रखो e और ऊपर लॉग है तो डायरेक्ट इसका आंसर ये बचा वाला पार्ट आता है, ये हमेशा याद रखना। अब यहाँ पे नेक्स्ट हम क्या निकालेंगे दोस्तों, जनरल सॉल्यूशन। अब देखो अगर आप जनरल सॉल्यूशन सॉल्व करने जा रहे हो, यहाँ तक की चीज़ें हो गई, अगर आप जनरल सॉल्यूशन सॉल्व करने जा रहे हो तो कैसे आपको सॉल्व करना है। यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, y मल्टीप्लाई बाय यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, q multiply by integrating factors, और यहाँ पे क्या है dx plus c। y multiply by integrating factors क्या है दोस्तों, sec x है, q multiply by q क्या है दोस्तों, q क्या है दोस्तों, cos square x है, ये देखो यहाँ पे इनटू यहाँ पे क्या है दोस्तों, sec x और ये dx और ये प्लस c। तो y which is equal to sec x। अब देखो दोस्तों ये cos square x है, ये sec x को वन अपॉन cos x लिख सकते हैं और प्लस c, तो ये cos, इसमें से एक cos cancel, then y into sec x। अब यहाँ पे इंटीग्रेशन ऑफ cos x क्या है, देखो यहाँ पे एक ही टर्म बचेगा cos x और dx और प्लस c। तो फाइनली अगर आप इसके आंसर्स को लिखने की कोशिश करोगे तो यहाँ पे आंसर मैं ऊपर लिख दे रहा हूँ y into sec x, cos का इंटीग्रेशन क्या आता है दोस्तों, माइनस साइन एक्स और प्लस, सॉरी कॉस का इंटीग्रेशन प्लस साइन आता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, ये पूरा का पूरा आपका पार्ट हो गया। तो यहाँ पे एक ही वीडियो में सब कुछ कवर करा दिया दोस्तों। ये लास्ट क्वेश्चन है, ये आपको ट्राई करना है और पॉसिबल हो तो बार बार बोल रहा हूँ कि अगर अच्छा पूरा प्रिपरेशन करना है, कॉन्फिडेंस लेकर आना है, तो आप क्रैश कोर्स के लेक्चर्स को ले सकते हो। और क्योंकि प्राइस बहुत कम कर दिया, तो जिससे आपके नोट्स ये सब कुछ मतलब अलग से मेहनत, बहुत सारे टॉपिक्स आप बस नोट्स देख देख के काम कर सकते हो और फटाफट फटाफट चीज़ें जल्दी कवर हो जाएगी। और आप अपने प्रिपरेशन को एक चेक भी कर सकते हो कि मेरा प्रिपरेशन कुछ सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है, मैंने जो पढ़ा है वो सही पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है। तो ये अब देखो ये सम्स भी है, इसका सॉल्यूशन भी आपको मेरे डिटेल लेक्चर्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप देख सकते हो। तो चलो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों। और आपको कौन सा चाहिए अब नेक्स्ट वीडियो नीचे कमेंट करना और लाइक करना मत भूलना, और लाइव का भी याद रखना।